निवाई उपखंड क्षेत्र के Journalist Association of Rajasthan के जो प्रतिनिधि हैं उनका एक सम्मेलन है। Journalist Association of Rajasthan यानी जार के निवाई ब्लॉक के पत्रकार स्नेह मिलन, जनप्रतिनिधि अभिनंदन समारोह के साथ में कुछ सामाजिक सरोकार, शिक्षा का विकास, ग्रामीण भारत की बात, आम जन की समस्याओं को सरकार तक पहुंचाने का माध्यम जैसी बहुत सारे समसामयिक मुद्दों पर हम बात करेंगे। इस समय लोकसभा चुनाव भी चल रहा है, तो एक पत्रकार सभी दलों की, सभी लोगों की राय को जनता के बीच, सरकार के बीच में रखे बिना किसी भेदभाव के। लोकतंत्र का महापर्व है। जनता अपने विवेक से अपने महत्वपूर्ण जो मतदान का अधिकार है उसका उपयोग अधिक से अधिक संख्या में करें और आप अपने मन से सच्चे और अच्छे नेता को चुनें। वोट किसको देना ये आपका विवेक और आपके ऊपर निर्भर है। हम किसी पार्टी या किसी प्रत्याशी का कोई प्रचार नहीं करेंगे, लेकिन लोकतंत्र के इस उत्सव में आप ज़रूर सभी भागीदार निभाएं। और मेरा ये मानना है कि हम सभी पत्रकार साथी ग्रामीण परिवेश से हैं, शहरीकरण में भी हम दखल रखते हैं, तो हमारी जो पत्रकारिता है वो जो भारत गांव की आत्मा में बसता है, गांव के आदमी की समस्या, चाहे उसको रास्ते की हो, पानी की हो, सिंचाई की हो, पेयजल की हो, उसके आसपास अलग किसी भी तरह की कोई सरकारी स्तर से कोई परेशानी आ रही है, प्राकृतिक संपदाओं का दोहन हो रहा है, अवैध खनन हो रहा है, या ग्रामीण लोगों के साथ में किसी जानकारी के अभाव में सरकार के किसी नियम से कोई परेशानी हो रही है किसानों को, कामगारों को, तो उन चीज़ों को भी हमें उठाना बहुत महत्वपूर्ण है। क्योंकि वर्तमान में हम जनरली समाचार पत्रों में और टीवी चैनल्स में ऐसी खबरें कम देख रहे हैं, तो ये एक चिंता का विषय है। हो सकता है कि जो बड़े शहरों में, मेट्रो सिटीज़ में जो बैठते हैं उनके ऊपर अलग-अलग तरह के प्रेशर्स, अलग-अलग विचारधाराओं की हो सकते हैं, लेकिन हमारी स्वतंत्र पत्रकारिता में ये सब चीज़ों का समावेश हो और हम हमारे सीनियर बॉस को भी इस बात के लिए अप्रोच करें कि हमें जिस ग्राउंड रिपोर्टिंग के साथ हम आए हैं, जिस प्रतिज्ञा, जिस बात को रखने के लिए हम आए हैं, वो आगे बढ़े। और इसके साथ ही दो शिक्षाविद बैठे, अपन भी सब शिक्षा की बदौलत यहाँ पर आए, वाणी और कलम शिक्षा की देन है। तो शिक्षा के विकास के लिए चाहे सरकारी स्कूलों का शिक्षा का स्तर हो, उसमें कमियां निकालने के बजाय हम उनका सहयोग भी करें, उनके क्या हमारे सुझाव उनके लिए कैसे इम्प्लीमेंट हो सकते हैं, इस बात पर आर्टिकल भी हम लोग तैयार करें। पब्लिक स्कूल्स हैं तो पब्लिक स्कूल्स हम सजेशंस भी खुद भी दे सकते हैं और उनके सजेशंस को लेकर हम सरकार तक और समाज के बीच भी अभिभावकों तक पहुंचा सकते हैं। तो इसमें सबसे आपस में समन्वय भी होगा और समन्वय के साथ साथ हम एक अच्छे और सच्चे समाज का और देश का निर्माण करने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभा पाएंगे। हो सकता है कि अपने को लगे कि केवल अपने करने से क्या होगा, दुनिया ऐसे चल रही है, तो कोई कुछ भी चले, लेकिन आपकी अपनी एक आइडेंटिटी होगी। अगर मैं अपने मंच से माँ प्रकृति परमात्मा का आभार जताता हूँ और कोई दूसरे नहीं जताते तो वो अपनी बात है, लेकिन हम इस प्रकृति के और उस परमात्मा की कृपा बदौलत से हम सब हैं। हमें ईश्वर ने ताकत दी लिखने की, पढ़ने की, आप सबके साथ रहने की, तुम अच्छा और श्रेष्ठ काम कर सके। तो हर व्यक्ति में अपनी एक वाणी में, कलम में कुछ ताकत है। उस ताकत का आज हम सब कोशिश करेंगे कि स्नेह मिलन के साथ में हम आगे बढ़ाएंगे। और अब एक स्काउट की प्रार्थना है जो दुनिया के सबसे ज़्यादा देशों में अलग-अलग भाषाओं में बोली जाती है। हमारे यहाँ भी उसको स्कूल की प्रार्थना सभाओं में भी बोलते हैं और किसी न किसी कार्यक्रम के संचालन में भी बोलते हैं। तो अपन सब उसको बोलेंगे, आप सबको वो याद होगी दया कर दान भक्ति वाली प्रार्थना सबको याद है ना। तो आज के इस कार्यक्रम का शुभारंभ जो है बिना किसी भेदभाव के, कोई जाति धर्म व्यक्ति विचारधारा से परे हम सबको साथ लेकर प्रेम और सद्भाव के पुष्प खिलाएं। और आइए उस प्रार्थना के साथ में Journalist Association of Rajasthan जार निवाई block का ये समारोह अपन शुरू करने जा रहे हैं। दया कर दान भक्ति का हमें परमात्मा देवो, दया करो हमारी आत्मा में शुद्धता देवो, हमारे ध्यान में आवो प्रभु आँखों में बस जावो, अंधेरे दिल में आकर के परम ज्योति जगा जावो, बहा दो प्रेम की गंगा दिलों में प्रेम का सागर, हमें आपस में मिलजुल कर प्रभु रहना सिखा जाओ, हमारा कर्म हो सेवा, हमारा धर्म हो सेवा, सदा ईमान हो सेवा, व सेवक जन बना जाओ, वतन के वास्ते जिए वतन के वास्ते मरे, वतन पर जा फिदा करो प्रभु हमको सिखा जाओ, दया कर दान भक्ति का हमें परमात्मा देवो, दया करो हमारी आत्मा में शुद्धता देवो। बोले भारत भूमि की, भारत माता की, सारे अच्छे विचारों वाले व्यक्तियों की जय हो। जय श्री किसान, विजय श्री किसान।